दोस्तों, आप लोगों को पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि इस छोटा सा मिनी प्रोग्रामर को आपको लेना चाहिए या नहीं, और उस वीडियो के अंदर आपको ये भी बताया था कि इसके अंदर दो फीचर्स मिलती है। यहाँ पे देखिए, अगर हम इस जंपर को एक नंबर और दो नंबर पिन पे लगाएंगे तो हम काम कर सकते हैं एज ए प्रोग्रामर, और दो या तीन नंबर पे अगर हम लगाएंगे इस जंपर को तो हम यूज़ कर सकते हैं TTL फ्लैशिंग के लिए। तो आखिर ये TTL फ्लैशिंग क्या होता है, मैं आप लोगों को बताया था कि अगर लोग कमेंट करेंगे तो इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपको ये जो TTL फ्लैशिंग का ये फीचर्स है, ये किस तरीके से काम करता है और आखिर इसका मतलब क्या होता है, आज के इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो इस वीडियो के अंदर आपको कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिलेंगे, इसीलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, हम इस छो-, छोटा सा प्रोग्रामर को इस्तेमाल करता हूँ बायोस आईसी को फ्लैश करने के लिए, जो कि हमारा 25 सीरीज़ का और 26 सीरीज़ का जो फ्लैश आईसी होते हैं उसको इस्तेमाल करता हूँ फ्लैशिंग करने के लिए। और ये काफ़ी सस्ते में मार्केट से मिल जाती है, इसीलिए सभी लोगों के लिए ये ख़रीदना बहुत ही आसानी हो जाती है। और इसको हम लोग एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के ज़रिए भी बायोस आईसी को फ्लैश कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर हमारे पास कोई कंप्यूटर या लैपटॉप है उसके ज़रिए भी हम लोग इस प्रोग्रामर को इस्तेमाल कर सकता हूँ। लेकिन दोस्तों, अगर मान लीजिए हमें ऐसा प्रोग्राम करना है जो कि हमें बायोस आईसी को किसी भी डिवाइस से खोलना ना पड़े, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे एक राउटर है और इस राउटर के अंदर एक बायोस आईसी लगा हुआ है। मैं चाहता हूँ कि इस बायोस आईसी को बिना खोल के, मैं चाहता हूँ इसके अंदर जो प्रोग्रामिंग के लिए, जो फ्लैशिंग के लिए एक पॉइंट दिया गया है, three volt ground R X and T X, इस पॉइंट के ज़रिए मैं चाहता हूँ कि हम इसके अंदर प्रोग्राम डालूँ। तो हम अगर इस प्रोग्रामर के ज़रिए इसको करने जाएंगे तो एक इस जंपर को यहाँ से निकाल के यहाँ पे रखना होगा। तो इस चीज़ को और भी आसानी से मैं समझने के लिए मैं आप लोगों को सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आखिर ये TTL होता क्या है। देखिए दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में TTL का जो फुल फॉर्म होता है, यानी कि TTL का जो असली मतलब होता है, दो होता है। एक तो होता है हमारा ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर लॉजिक, TTL का मतलब होता है, और दूसरा होता है टाइम टू लाइव। तो इन दोनों में से आप कोई भी किसी को इस्तेमाल कर सकते हो आपके अकॉर्डिंग। तो हमारा ये TTL काम कैसे करता है मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए हमारे पास एक डिवाइस है या हमारे पास ये वाला डिवाइस हो, सभी डिवाइस के अंदर एक बायोस आईसी जरूर लगा होता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंदर। यहाँ पे देखिए इसके अंदर भी बायोस आईसी लगा हुआ है। तो मैं चाहता हूँ कि इस बायोस आईसी को मैं ना निकल के हम इसके अंदर ये जो पोर्ट लगा हुआ है HDMI port, हम इसके ज़रिए इसके अंदर मैं प्रोग्राम करना चाहता हूँ। तो इसके लिए अगर हम इस प्रोग्रामर को इस्तेमाल करेंगे तो इसके लिए हमें इस जंपर को as a TTL set करना होगा। अगर हम एज ए प्रोग्रामिंग सेट करेंगे तो ये क्या करेगा, काम नहीं करेगा, क्योंकि इस प्रोग्रामर को बनाया गया है इसी तरीके से कि जब हम इस सॉकेट के ज़रिए कोई भी आईसी को प्रोग्राम करेंगे तो एज ए प्रोग्रामर के लिए हमें इस जंपर को एक और दो नंबर पे लगाना होगा। लेकिन जब हम इस सॉकेट के अलावा भी कोई दूसरा आईसी या दूसरा माइक्रो कंट्रोलर को प्रोग्राम करेंगे तो उस समय हमें इस प्रोग्रामर को as a TTL flasher set करना होगा। तो इसके लिए हमें दो या तीन नंबर जंपर दिया हुआ है। तो इस चीज़ को और भी समझने के लिए आपको एक काम करना पड़ेगा। मान लीजिए हमारे पास दो डिवाइस है, ये एक रहा डिवाइस हमारा और दूसरा रहा ये हमारा डिवाइस। तो मैं चाहता हूँ कि इसके ज़रिए, इस प्रोग्रामर के ज़रिए इसको हम फ्लैश करेंगे। तो हमारे यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें जो है लिखा हुआ है नीचे, यहाँ पे लिखा हुआ है T X D, R X D, ground और फाइव वोल्ट। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ।
T X D R X D ground five volt.
तो ये हमारा चार पॉइंट मिल गया है एक साइड में, और दूसरे साइड में हमारे और भी चीज़ लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। दूसरे साइड में लिखा हुआ है clock, C S, MOSI, MISO, ground, three point three volt और फाइव वोल्ट। ये भी मैं नीचे लिख लेता हूँ यहाँ पर, ताकि आप लोगों को सारे चीज़ बहुत ही क्लियर हो जाए और समझने में आसानी हो जाए। तो इस साइड में लिखा हुआ है सी एल के।
C S MOSI MISO ground three point three volt five volt.
तो ये काम कब करेगा? जब हम इस प्रोग्रामर को as a T T L set करके रखेंगे तभी हमारा ये काम करेगा। तो मान लीजिए हमारे पास ये वाला डिवाइस है और मैं चाहता हूँ इस डिवाइस को इस प्रोग्रामर से प्रोग्राम करना। तो इसके अंदर हमें सबसे पहले देखना पड़ेगा कि इसके अंदर जो प्रोग्रामिंग के लिए जो पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है वो पॉइंट किस टाइप का दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो एक जैक भी लगा हुआ है प्रोग्रामिंग करने के लिए। तो इसके नीचे मैं जूम करके आपको दिखाता, दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसे जैक के सा, मतलब सामने सामने लिखा हुआ है T X, R X and ground, यानी कि हमें इस बोर्ड को प्रोग्राम करने के लिए हमें किसके साथ कनेक्शन करना पड़ेगा।
T X R X and ground.
तो ये जो तीन पॉइंट है, टी एक्स का मतलब होता है ट्रांसफ़र, are x का मतलब होता है रिसीविंग, ग्राउंड का मतलब होता है ग्राउंड। तो ये जो तीन कनेक्शन है, ये तीन कनेक्शन हमें करना पड़ेगा। टी एक्स डी का यहाँ पे मतलब होता है ट्रांसफ़र डेटा, are x का मतलब होता है रिसीविंग डेटा, ग्राउंड। तो हमें ये जो फाइव वोल्ट है, हमें इसके अंदर अलग से फाइव वोल्ट देना नहीं पड़ेगा, लेकिन इसको हमें अलग से पावर ज़रूर देना पड़ेंगे जब हम इसको प्रोग्राम करेंगे। तो इसको आईसी जो है आपको खोलने की ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली कनेक्शन कर दीजिए टी एक्स डी के साथ R X, R X D के साथ टी एक्स, ग्राउंड के साथ ग्राउंड। ये हमारा टी एक्स डी क्या करेगा, ट्रांसफ़र करेगा इस डेटा को। एक बार समझ लीजिए कि ये जो हमारा डिवाइस है, इस डिवाइस से जो डेटा है वो ट्रांसफ़र करेगा इस डिवाइस को, और ये क्या करेगा, ये रिसीविंग करेगा। और जब ये ट्रांसफ़र करेगा तो ये रिसीव करेगा। तो इसलिए हम इस टी एक्स के साथ हम आर एक्स जुड़ेंगे और आर एक्स के साथ हम टी एक्स जुड़ेंगे। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से इस डिवाइस को प्रोग्राम कर सकते हो बिना आईसी निकाल के। तो ये हो गया हमारा इस डिवाइस की जिसके अंदर हमारा बायोस आईसी लगा हुआ है। लेकिन आप चाहते हो एक माइक्रो कंट्रोलर को प्रोग्राम करना, लेकिन हमारा माइक्रो कंट्रोलर के अंदर इस तरीके से टी एक्स आर एक्स नहीं होता है। बहुत सारे माइक्रो कंट्रोलर के अंदर ये टी एक्स आर एक्स वाला जो ऑप्शन है इसके जगह पे हमें क्या देखने को मिलता है, ये हमारा मीसो, मौसी, ग्राउंड, 3.3 वोल्ट और 5 वोल्ट, चिप सिलेक्ट और क्लॉक। तो ये जो सारे चीज़ें हैं ये हमें देखना पड़ता है। अगर आप किसी भी माइक्रो कंट्रोलर को प्रोग्राम करने जा रहे हो तो क्या करना पड़ता है, हमें माइक्रो कंट्रोलर को हमें एक एक क्लॉक सिग्नल देना पड़ता है। अगर आप अलग से क्लॉक सिग्नल दे रहे हो एक्सटर्नली तो आपको इस क्लॉक सिग्नल को इसके साथ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप चाहते हो कि आप जो माइक्रो कंट्रोलर को प्रोग्राम करने जा रहे हो या प्रोग्राम करना चाहते हो तो आप इसी का, तो इसके अंदर जो क्रिस्टल लगा हुआ है क्लॉक सिग्नल के लिए, तो इसके साथ आप जोड़ना चाहते हो तो उस सिचुएशन में आपका क्लॉक जो है इस सिग्नल को कनेक्शन करना पड़ेगा। और सी एस का मतलब होता है चिप सिलेक्ट, आप इसको आ, मतलब लगा भी सकते हो नहीं भी लगा सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इसको लगाओगे तो क्या होगा कि हमारा जो फेलियर का, जब आप डेटा को अपलोड करोगे किसी माइक्रो कंट्रोलर के अंदर तो फेलियर का चांसेस बहुत ही कम हो जाएंगे अगर इसको आप कनेक्शन करोगे तो। और मीसो और मौसी का मतलब जो होता है हमारा टी एक्स आर एक्स जैसा ही काम करता है, लेकिन इसमें क्या होता है कि मीसो और मौसी का जो कनेक्शन है आपको सेम टू सेम करना होता है। अगर इसके अंदर मीसो मौसी लिखा हुआ है माइक्रो कंट्रोलर के अंदर तो आपको मीसो मौसी के डायरेक्टली कनेक्शन करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ग्राउंड का कनेक्शन करना ही पड़ेगा, आप चाहे आप 3.3 वोल्ट यहाँ से दे रहे हो या यहाँ से दे रहे हो, आपको ये ग्राउंड का कनेक्शन करना ही पड़ेगा। आप कोई भी चीज़ प्रोग्राम कर रहे हो तो ग्राउंड पॉइंट हमारा कॉमन होना चाहिए सब कुछ के लिए। तो ये होता है हमारा TTL का मतलब है दोस्तों। और यहाँ पे जो लिखा हुआ है वन और टू, उसके बाद चाइनीज़ में क्या लिखा हुआ है हमें पता नहीं चल रहा है, तो इसको मैंने ट्रांसलेट कर लिया हूँ, आप गूगल पे दे सकते हो। यहाँ पे ट्रांसलेट करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोग्रामिंग और यहाँ पे TTL फ्लैशिंग। तो ये जो छोटा सा जानकारी है दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि बाकी लोगों को भी पता चले कि आखिर हमारा TTL क्या होता है प्रोग्रामिंग के अंदर। दोस्तों आप में से अगर किसी को भी इस मिनी प्रोग्रामर को बहुत ही सस्ते या बहुत ही कम प्राइस में परचेस करना है तो ऊपर जो आपको व्यू प्रोडक्ट दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करके आप इसको परचेस कर सकते हो, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस रेंज के अंदर मिल जाएंगे। TTL फ्लैशिंग को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको जल्दी रिप्लाई करूंगा और आपका जो कन्फ्यूजन है वो दूर करने की कोशिश करूंगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए wish you all the best.